अभी मैं कंबोडिया में हूं फे पेट शहर जो भीलकुल थाइलंड के और कंबोडिया के बॉर्डर पेकंबोडिया साइड भी में जैसे कल में था है आरियन अरन्या प्रथेत में था को था अरन्या और और यांड प्रत हैं बहुत प्यारा शहर था अı बहुत प्यारा सबक़कुल बढ़िय। और यहां आते ही तस्वीर एक्दम बदल गई अभी मैं पोईपेट में हूँ जो कमबोडिया का थाइलेंड बॉर्डर पर कमबोडिया का शहर है और यहां पर कुछ आटदस कसीनो है और अब मैं वहां कसीनो में जाऊंगा देखूंगा यहां के कसीनो कैसे है क्या है थोड़ से एक्सरसाइज कर सकता हूँ काफी अच्छा इस पेस है रसल खेमा जैसा और बस बाकी जो भी होगा बताएंगे एड करता रहूंगा या वीडियो डाहुता रहूंगा तो दोस्तों मैं अभी अपने होटल से भार निकला हूँ और दुपैर को तो सन्नाटा सा था पर अब शाम को थोड़ी सी रोनक दिख रही है और मैं अभी जाऊंगा कसीनो यहां बहुत सारे कसीनो है मेरे कल से साथ आठ या उससे भी ज़्यादा है तो कहां मुझे जाना है अब यह अच्छा यहरी सबजीयां पत्ते दिख रहे हैं तो मेरे को खाने के लिए चीज़े यहां भी मिल जाएंगी अब पत्ते भून के खा रहे हैं पस एक ही चीज है कि यह मिलेंगे सब शाम को बदर शाम को मिलेंगे दिन में नहीं तो कमबोडिया में आज पहली शाम है यह गरीब देश है इसका अंदाजा अब इस बात से लगा लो कि हमारा एक रुप्या यहां का 48 रुप्य है मतलब अगर मैं एटीम से हजार रुप्य निकाल लूँगा तो यहां के 48 रुप्य आएंगे यहां की क्रंसी जो है वो रियाल है रियाल और क्रंसी की हालत बहुत खराब है कि मतलब हमारा एक रुप्या यहां का 48 है हुआ है कि एटीम ढूँड रहा हुद और यह राएटीम के काफी रुप्यार को आया था तो एकड़म खाली खाली साथा था तो यह यह दोनें 50 रुप फैसे निकाल निकाले क्यों थाए का एक नोट आया है कि यह पचास अजार ही एल है कि बड़ा ही अजीब शहर है कि और कि खाना भी मुझे थाइलेंड से थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है उसके उस तरफ खाना तो पूरे थाइलेंड में मिल रहा था उसी तरह क्या था बलकि और अच्छा भी अच्छा था यहां आते ही मुझे खाना जो बेच रहे हैं स्क्रीट फूड वह थोड़ा सा अलग भी दिख रहा है और यहां पर भी ज्यादा तर लोग स्ट्रीट फूड भी खा रहे हैं वह जो कार्ट पर बनाके बेचते हैं और एक्टम गंदगी और सड़के टूटी हुई और मुझे किसी ने कहा था कि थाइलेंड से आप वहां जा रहे हैं तो आपको और ज्यादा आजीव लगे हैं थाइलेंड बिल्कुल डिफ्रेंट है हमारा इंडिया का एक रुपे हैं का रफालीस रुपे है मैंने अभी एटियम से पचास जार रुपे निकाले यहां के प पांसो तो कटे हजार रुपे निकालने पर इंडिया के उस पर पांसो चार्ज लग गया मनें पांस डॉलर तो उस पर चार्ज लग गया और मैंने 100 यूएसडी निकाले अच्छी बात क्या थे कि ATM में यूएसडी भी निकल रहे हैं मतलब अगर आप आप चाहों तो आप य किसी और एटिम को चार्ज करूंगा अब मुझे कल दिन में यहां से पता करूंगा कि यहां की जो कैपिटल एफ को नो फिनम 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 क्या मैं बूल भी नहीं बाता देंसे फिनम फिनम वह देखूंगे 24 घंटे की मार्किट है कहीं पर भी इंगलिश का इस्तमाल आपको बहुत मुश्किल से मिलेगा मतलब यह बॉर्डर वाली साइड जादा तर ऐसी होती है पर थाइलेंड का जो बॉर्डर था आरणिया पारे प्राथे जबरदस बॉर्डर था इतना बढ़िया बॉर्डर मैंने आज तक भी देखा मैं नेपाल से भी वाई रोड आया हूं सा करने पीसीनو है और पहले मैं मुशा से शुरू कर गाएं आधी कसीनो और देखेंगे जो अच्छा लगेगा कसीनो को उसकीनो में आएंगे, एक वह सामने कसीनो एक इधर कसीनी कषीन है कि तो यह थाइलेंड कंबोडिया का पोईपेट बॉडर है कि कल मैं उस तरफ था बहुत बढ़िया नजारा था बहुत बढ़िया सुविदाती अच्छा था होटल यह भी अच्छा है यह भी होटल अच्छा है और बस खाना पीदा और माहौल बिल्कुल चेंज है वहाँ पर यह सब चीजे भी बहुत बढ़ी आती तो मैं कसीनो जा रहा हूं मेरे पास कुछ दो तीन सो डॉलर है तो देखता हूं क्या होता है जब भी होगा आपको बताऊँ गा तो जो भी होग पटाऊँ गा यह क्राउन कसीनो में जा रहा हूं यह बोर्ड आप देख रहों पीछे क्राउन कसीनो है इसमें जाके खेवे देखते हैं कुछ क्या होता है तो सो डॉलर या 200 डॉलर तक ही खेलूंगा कि इससे ज्यादा नहीं फिर डूर्ट कसीनो चेंज करूंगा अगर पैसे चले गए तो कसीनो चेंज करूंगा बढ़ गए तो निकल जाओंगा विल्कुल बॉर्टर के सामने कसीनो यह बॉर्टर है इंमिग्रेशन ओफिस है यह और यह कसीनो क्राउन कसीनो क्ये झाल आचने में यह ज जिसके पाल ट्री अगरेशन आचामे कर दिस्तौण जी कि आँ जीनो यह यह श्रीज कर दो सुट्रुमॉर्टर के साट आजय कि आख दिसीनो अवार नहीं ने क। यह दोस्तों कीडे बिख रहे हैं जिन कीडों को आप लोग हेट वेट से मारके फेक देते हो यह वाँ बिख रहे हैं बिजनस चल रहा है यह बिख रहे हैं कि यह सामने बॉर्डर है यह कसीनो है क्राउन कसीनो मैं अभी स्क्राउन कसीनो से भाहर निकला हूं और अभी थोड़ी दिर में बताऊंगा रिजल्ट गया है पहले कुछ खा लूँ बढ़िया सा कि मैंने प्रूट लिए मेरे कुछ अभी खालूंगा यह ज्यादा ले लिए दो दो लिए मैंने तो जो अभी खाऊंगा वह खाऊंगा बाकी फ्रिज में रख दूंगा तो मैं कल खालूंगा और अभी एपल और लिया है यह जो जाओं अगया है कि अन्डेड बात का है बलब 20 का एक था तो दो मैंने ये लिए दो ये लिए एक अपल यह तो अन्डेड बात हो कर दो ले लिए काफी सारे तो कुछ में अभी खालूंगा कुछ में सुबह खालूंगा कंट्री मुझे थोड़ी सी अंसेफ लग रही है बहुत लोगों ने बोला था अलागी कोई ऐसे कुछ हुआ नहीं है कोई ऐसा है पर वह एक वाइब आती है ना जो में को फिलिपीन्स में आई थी कि फिलिपीन्स भी बड़ा अंसिक्योर टाइब लग रहा था से मुझे जो देश गरीब होते ना वहां थोड़ा यह दिक्कत रहती हलागी फिलिपीन्स की क्रंसी पेसो हमसे थोड़ी बड़ी थ पर वहां का जो इंफरस्ट्रक्चर था वह बहुत वह था अब यहां पर मैं भी कसीनों से भाहर निकला हूं मैंने कसीनों में कुछ 3,000 भात से खिलना शुरू किया था और मैंने 9,400 भात बनाए वहां पर और मैं निकला आया जबकि मैं और खिल सकता था पर मेरा मन नहीं किया क्योंकि बड़ा नेगिटिव वाइब आ रही थी और यहां पर यहां पर और आ जो आंना क्या नाम है जो लोग हैं कमबोडियन है उनको भी कसीनों में ला हुए यह वी एक कसीनों ए रिजॉर्ड कसीनों टोपिगवाने टोपिकाने रिजॉर्ड कसीनों है और यहां पर यह जो circle है, इस circle पर भी कम से कम 3 casino है, और मेरी वह लोकल से बात हुई, तो वो गहरें कि यह जिस casino में बैठा था वही सबसे बड़ा था, अब सबसे बड़े casino की हालत देख करके मुझे लगा, बाकियों की क्या होगी जब यह इसको ही सबसे बड़ा बता रहें, और कोई धंकी सर्विस नहीं थी, खाना वगरा भी कुछ नहीं था, टेबल वाले रूलेट नहीं थे, सब आटो रूलेट थे, और वो मैं वैसे ही नहीं खेलता, वो तो मेरे पैसे पहले घट गए, वो अचानक बढ़ गए, मतलब कुछ में मजा नहीं आ रहा था, और मुझे मैं जीत रहा था, मैं प्लस में हूँ, पर मेरा मन नहीं गर रहा था, देखो ये सामने कसीनो है, लक्की 369, ये छोटे-छोटे कसीनो बने हुए, दुकानों के टाइप के, वो सामने रूलेट वाला कसीनो बना हुए, तो यहां ये छोटे-छोटे कसीनो बने हुए, ये भी एक कसीनो है लाघ रेंड विक्टर कसीनो को तो यह समझ में आ गया कि अब मैं कसीनो के लिए नहीं रहा नहीं प्लस होने के बाद आदमी में जोश होता है मैं मतलब में वहां से भाग रहा था बारब मैं मोबाइल देख रहा था कि कितना टाइम हुआ है और चलूं वापस फिर भार निकलती है मैंने फ्रूट पेक करवाए है अलाकि वहां खाना था पर कुछ ऐसा नहीं था कि जैसे अपने इंडिया में या नेपाल में कसीनों होता है कि वह वहां पर थी तो मैंने दो बार वह थोड़ा थोड़ा लिया जिसमें वह पते और ब्रोकली और गोवी गाजर सब बॉयल करके वह सौस डाल के होता है तो वह मैंने खाया और मैंने फूट ले लिए काफी सारे फूट ले लिए जो सुबे का मेरा ब्रेक्वास्ट भी हु इस वाले होटल में फ्रिज है देखो गंदगी है रोल टूटे हुए है और यह तब देखुए कितना बड़ा ओफीस गौवर्मेंट का इसके भार की हालत है और मैंने वहां पता किया तो को कह रहेगी 80% तो कमबोडियन लोग खेलते हैं या 20% थाई लोग थाई या थोड़े लोग यहां पर कसीनों खिलने आते हैं तो वह कमबोडिया बॉर्डर पर आते हैं उदर वेतनाम के भी लोग आते हैं वेतनाम वाले बॉर्डर पर खिलने वहां पर भी कसीनों है यह स्टेशन इनका स्टेशन इनका झाल झाल